दोस्तों हमारे एक सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने कुछ डेटा भेजा है एक्सेल के अंदर और जो उन्होंने क्वेश्चन किया है मुझे लगा कि आप सभी लोगों को बताना चाहिए, वो काफ़ी लोगों के लिए हेल्पफुल हो सकता है, हो सकता है उसकी आपको भी ज़रूरत पड़ती रहती हो। ठीक है, तो क्या क्वेश्चन है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर एक डेटा है, देखिए सेल्स का डेटा भेजा है और मैंने काफ़ी सारी चीज़ें तो इसमें हाइड कर दी हैं क्योंकि वो फिर ऐसा सही नहीं रहता दिखाना। देखिए यहाँ पर है डेट, यहाँ पर है बिल नंबर। ठीक है, तो वो क्या करते हैं ना, जो सेल्स के बिल होते हैं वो मैनुअली एक्सेल के अंदर अंदर जो है एंटर करते हैं। तो यहाँ पर बिल नंबर आ जाता है और यहाँ पर बिल नंबर में अगर पांच आइटम है तो वो बिल नंबर पांच बार लिखा जाता है। जैसे कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये तीन बार लिखा हुआ है बिल नंबर तीन, यहाँ पर ये भी तीन बार है। इस तरह से जितने आइटम होंगे उसमें उसका यहाँ पर अमाउंट आ जाता है। फॉर एग्जाम्पल हम इसकी बात करते हैं, बिल नंबर दो में तीन प्रोडक्ट हैं तो तीनों का अमाउंट आ गया और तीनों का टोटल करने के बाद वो यहाँ पर लिखा जाता है। ठीक है ना, इन तीनों का टोटल सिक्स फोर्टी सिक्स आ रहा है। तो उनका क्वेश्चन ये है कि कोई बिल छूट ना गया हो, हमें कैसे पता चलेगा? बिल नंबर एक दो तीन चार, मान लो हमारे पास तो हज़ारों बिल हैं, मैनुअली हम एंटर करते हैं, कोई बिल अगर बीच में मिस हो गया या फिर डिलीट हो गया तो वो कैसे पता चलेगा, कैसे हम पता कर सकते हैं? और ऐसा भी हो सकता है हमारा ये जो टोटल है ये हो सकता है ये ये हमारा अमाउंट डिलीट हो गया, अब ये कैसे पता चलेगा कि हमारा ये डिलीट हो गया है? तो इस चीज़ को हम पता करेंगे। कंट्रोल जेड करता हूँ। ठीक है, सबसे पहले आप इसमें अपने डेटा को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल ए कर लेंगे तो पूरा डेटा नीचे तक सेलेक्ट हो जाएगा। नहीं होता तो आप माउस से जो है सेलेक्ट कर लेना। ठीक है, पूरा डेटा पहले सेलेक्ट करना है। अब हम इसमें pivot table अप्लाई करेंगे। Pivot Table बहुत हेल्पफुल चीज़ है, ऑलरेडी काफ़ी मैंने वीडियो बनाई है, आपने नहीं देखी तो आप देख लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मैंने लिंक डाल दिया है और इसके इसमें मैंने काफ़ी डीपली वीडियो बनाई है। इंसर्ट में जाएंगे, pivot Table में जाएंगे और यहाँ पर हम जाएंगे न्यू वर्कशीट पे, हमें टेबल चाहिए, ओके कर लेंगे। ठीक है, तो हम ये चेक कर रहे हैं कि हमारा बिल नंबर कोई छूटा तो नहीं और हमारा जो टोटल का अमाउंट है वो बिल्कुल एग्जैक्ट मैच हो रहा है या नहीं हो रहा है। ठीक है, तो अब यहाँ पर हम ले लेते हैं बिल नंबर, इसको ड्रैग करेंगे, रो के बॉक्स में डाल देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर हमारे जो रिपीट नंबर थे, देखिए यहाँ पर बिल नंबर रिपीट हो रहे थे ना, जैसा अभी दिखाया मैंने आपको, बिल नंबर दो कई बार आ रहा है, तीन कई बार आ रहा है, इस तरह से रिपीट हो रहा है, तो वो यहाँ पर यूनिक वैल्यू आ जाएगी उसकी। देखिए बिल नंबर एक दो तीन चार पाँच, ये यहाँ पर इस तरह से आ गए। अब मैं चाह रहा हूँ टोटल वाला मैच करना, तो टोटल भी हम यहाँ पर ले लेते हैं। पहला वाला टोटल ये है, यहाँ पर हम ले लेंगे। इसके बाद अगला वाला टोटल उठाएंगे, उसको भी इसके आगे ले लेंगे। तो अब ये क्या करेगा, बिल नंबर एक का मैं आपको दिखा देता हूँ। बिल नंबर एक में तो एक ही है, बिल नंबर दो लिया, इन दोनों का टोटल करेगा तो वो यहाँ पर लिख देगा कि भाई बिल नंबर दो का टोटल ये है। और अगर आपने इधर भी टोटल लिखा हुआ है तो वो यहाँ पर आ जाएगा इसी के सामने। ठीक है, तो इससे अब हम ये पता लगा सकते हैं कि हमारा किस किस का टोटल यहाँ पर एंटर हो चुका है, किसका मिस हो गया है। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ देख सकते हैं बिल नंबर सोलह सत्रह अठारह, यहाँ पर अमाउंट ही नहीं लिखा हुआ है, तो यहाँ पर हम <clears throat> amount डालेंगे।
और यहाँ पर बिल नंबर ग्यारह में इस साइड में टोटल है बट इस साइड में नहीं है, बारह में भी ऐसी है, तेरह चौदह। तो यहाँ पर इस तरह से आप पता लगा सकते हैं, आप देख सकते हैं ना। अब पहले हम सीरियल नंबर पता कर लेते हैं बिल के कि वो मिसिंग तो नहीं है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक मैनुअली यहाँ पर ले लेते हैं, शुरू में ले लेते हैं, कहीं भी ले सकते हैं वैसे तो। तो यहाँ पर मैं लेता हूँ सीरियल नंबर एस नंबर, यहाँ पर हम लेते हैं वन टू, और इसको नीचे तक मैं ड्रैग कर लेता हूँ, या फिर मैं यहाँ पर यहाँ पर डबल क्लिक करूँगा, यहाँ पर ये इस तरह से प्लस आ जाएगा, डबल क्लिक तो नीचे तक ये फिल हो जाएगा सीरियल नंबर। <clears throat> ठीक है, तो ये लास्ट तक हम चले जाते हैं, काफ़ी नीचे तक है। तो देखिए अब यहाँ पर हमारा जो ये वाला नंबर है और ये वाला नंबर में मैच होना चाहिए बिल्कुल। तो तीन सौ इक्कीस और तीन सौ इक्कीस, तीन सौ बाईस, तीन सौ बाईस, ठीक है, इस तरह से आ गया। लेकिन अगर हम इसको, ये तो तीन सौ है, मान लो एक लाख है, तो कैसे पता चलेगा? तो उसके लिए हम माइनस का फॉर्मूला लगा लेते हैं, equal to this minus this, ठीक है। और अब हम इसको नीचे तक डबल क्लिक करेंगे तो नीचे तक ड्रैग हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर मैं क्लिक करूँगा कॉमा फॉर्मेट पे तो ये जीरो भी गायब हो जाएगा और यहाँ पर डैश आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर ये हमारा सीरियल नंबर का चेकिंग हो जाएगी। और अब यहाँ पर हम अमाउंट की भी कर लेते हैं, तो इसमें भी हम माइनस कर लेते हैं, equal to this minus this, enter. तो यहाँ पर हमारा जीरो आ गया, इसको भी हम ड्रैग कर लेते हैं, देखिए जीरो आ रहा है ना, ठीक है। तो नीचे डबल क्लिक करूँगा नीचे तक पहुँच जाएगा, ठीक है। ओके, नीचे तक हम जाते हैं, परफेक्ट। यहाँ पर क्लिक करके मैं इसको भी कॉमा फॉर्मेट कर लेता हूँ। और अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर हम जाएंगे ऊपर, यहाँ पर हम लगाएंगे filter, control shift L, filter लग गया है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर अगर डिफरेंस कुछ भी डिफरेंस होगा तो यहाँ पर आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। देखिए यहाँ पर है डैश और यहाँ पर है वैल्यू। ये वैल्यू एरर क्या है हम देख लेते हैं। क्लिक करेंगे, ओके करेंगे, तो ये लास्ट वाला है ग्रैंड टोटल वाला, ठीक है, सिंपल। ये क्लियर है आपको। अब हम थोड़ा चेंजेस भी करके देख लेते हैं पकड़ में आ रहा है या नहीं। तो यहाँ पर मैं कुछ कुछ गलत कर देता हूँ, सीरियल नंबर फॉर एग्जांपल मैं इस इस वाले को कर देता हूँ, ठीक है, तो वहाँ पर डिफरेंस आ जाएगा माइनस करके। और अब हम यहाँ पर फिल्टर करके पता लगा सकते हैं, ये देखेगा। तो यहाँ पर आप टिक करेंगे इस तरह से और इस तरह से और ओके कर देंगे, तो यहाँ पर आप देख लेंगे भाई इस बिल नंबर में प्रॉब्लम है, ठीक है। अब हम यहाँ पर देख लेते हैं अमाउंट में, ठीक है। तो अमाउंट में यहाँ पर मिसिंग आ रहा है, अच्छा फॉर्मूले में गलती हो गई, एफ टू करके देखते हैं, तो ये इस बॉक्स को पकड़ रहा है, कोई बात नहीं, इसको हम डिलीट करेंगे। यहाँ पर हम हमें लिखना पड़ेगा मैनुअली, इक्वल टू, यहाँ पर हम लिखेंगे D four, D four minus और E four, E four. Pivot table में ये होता है, क्लिक करते हैं तो वो ऊपर वाली रो को वो ले लेता है उसका नाम, तो वो थोड़ा गलत हो जाता है। इस तरह से हम ड्रैग कर लेते हैं। तो अब देखिए यहाँ पर डिफरेंस आ गया ना। अब इसको भी हम नीचे तक ले जाते हैं, डबल क्लिक कर लेते हैं, नीचे तक पहुँच जाएगा।
और अब हम यहाँ पर फिल्टर में जा करके ये देख सकते हैं, इसको हटाएंगे और अब देखो कितने सारे डिफरेंस यहाँ पर आ चुके हैं। ठीक है, तो इसको मैं एक काम करता हूँ, टिक करता हूँ, हमें केवल ये तो हटाना है, बाकी तो हमें चाहिए, ओके कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर ये एक सौ बीस है, यहाँ पर नहीं है, यहाँ पर ये है, यहाँ पर नहीं है। ये देखिए ये पार्ट यहाँ पर नहीं एंटर हुआ हुआ है, यहाँ पर एंटर हुआ हुआ है। तो इस तरह से हम अपना सेल्स का अमाउंट भी चेक कर सकते हैं। लास्ट वाले में देखेंगे एक सौ बानवे लिखा हुआ है और यहाँ पर लिखा है एक सौ अट्ठाईस, तो इसका टोटल भी यहाँ पर गड़बड़ हो रहा है। ओके, तो इसको हम ऑल कर लेते हैं। और बाकी आप इस तरह से भी देख सकते हैं मैनुअली कि भाई देखो यहाँ पर यहाँ पर तो डिफरेंस आएगा ही नहीं क्योंकि दोनों जगह ब्लैंक है। तो इस कंडीशन में आप यहाँ पर अपना ब्लैंक का वो ले, ले सकते हैं सिलेक्शन, ब्लैंक और ओके। तो इस तरह से आप यहाँ पर अपना ब्लैंक भी देख लेना कि भाई ऐसा तो नहीं है दोनों तरफ ब्लैंक है, तो तब तो जीरो आएगा ऑब्वियसली। तो दोस्तों ये थी एक्सेल की एक छोटी सी वीडियो, I hope आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको हेल्पफुल लगी तो लाइक ज़रूर कर देना। अगर आप एक्सेल को बेसिक से सीखना चाहते हैं एडवांस लेवल तक, तो आप मेरे एक्सेल के कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें मैंने बेसिक से एडवांस तक विद एम I S report और डैशबोर्ड रिपोर्ट उसमें एक्सप्लेन किया है। अगर आप किसी कंपनी में काम करते हैं तो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल जो है उसकी वीडियोस होने वाली हैं कोर्स की। नब्बे वीडियोस मिलेंगी, हर वीडियो के साथ आपको डेटा शीट, प्रैक्टिस शीट मिलेगी। और कोर्स करते हुए अगर आपको कोई प्रॉब्लम आती है, कोई कोई चीज़ समझ नहीं आ रही, कोई फॉर्मूला, फंक्शन, कुछ भी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे डायरेक्टली कॉल या व्हाट्सएप करके भी पूछ सकते हैं, आपको फिर मैं उसमें बैक एंड में सपोर्ट भी देता हूँ। मेरी वेबसाइट पर tech Guru plus dot com पर जाएंगे तो आपको सारी इन्फॉर्मेशन कोर्स के बारे में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, मिलता है आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and good bye.